इस वीडियो में मैं आप सबका स्वागत करता हूँ। ये वीडियो ही मैंने बनाया है मेरे यूट्यूब चैनल पर जो एक व्यूवर है उन्होंने एक सवाल मुझे पूछा है। बड़ा इंटरेस्टिंग सवाल है। वैसे तो ये सवाल का जवाब देना बड़ा कठिन है क्योंकि ये बड़ा पुराना सवाल है, मगर उन्होंने वो पूछा है और इसलिए यह वीडियो मैं बना रहा हूँ।
Hi, I am Nahush Khubalkar, a practicing High Court lawyer since 91, son of a lawyer and the father of a would-be lawyer, husband to a woman with beauty and brains, a civil and criminal law consultant, a researcher, case drafter, courtroom arguer, a lifetime student and avid reader, techno-savvy lawyer and social influencer. Former contributory lecturer in law college, former government pleader in High Court, a book author, speaker, trainer, a resource person, technology lover, owner of a YouTube channel LegalInspiration, and social influencer. A lawyer for CET Cell, MAVIM, MCAER, Nagpur University, Konkan Agricultural University, and serving various private clients. I stand for honest and ethical law practice, and my vision is using my rich experience in legal profession to guide people on the right path in matters of law and life and bring a smile on their faces.
तो सबसे पहले जान लेते हैं कि वो सवाल क्या है। तो अभी आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, ग्रेस इंडियन नाम के कोई व्यूवर है, उन्होंने सवाल पूछा था कि सर, क्या वकील ये जानते हुए कि आरोपी ने गुनाह किए हैं तो क्या वकील साहब को इस स्थिति में आरोपी का केस लड़ना चाहिए? न्याय के संबंध में एक वकील की क्या जिम्मेदारी है? न्यायालय को न्याय तक ले जाने में मदद करना या किसी गुनाहगार को बचाने के लिए कानूनी पेचीदगियों का उपयोग कर जुर्म को बढ़ावा देना? मुझे उम्मीद है आप अवश्य मार्गदर्शन करेंगे। तो सबसे पहले तो मैं आप सबका ध्यान तीन कानूनन प्रावधानों की तरफ आकर्षित करना चाहता हूँ। वो इसलिए क्योंकि मेरा जो जवाब उभरेगा वो इन कानूनी प्रावधानों में से ही उभरेगा। तो देखते हैं वो तीन कानूनी प्रावधान क्या है। तीनों प्रावधान बहुत ही सिंपल है समझने के लिए। तो वो तीन प्रावधान है क्रिमिनल प्रोसीजर कोड के सेक्शन 229, सेक्शन 241 और सेक्शन 252।
जब न्यायालय में, यानी कि फौजदारी न्यायालय में किसी भी आरोपी के ऊपर कोई भी क्रिमिनल केस चलता है और मान लो कि उस केस के दरमियान वह आरोपी न्यायालय को ही अपने जुर्म की कबूलियत देता है, तो उस सिचुएशन में न्यायालय क्या कर सकता है, इस बारे में वो तीनों प्रावधान है। उनमें ये कहा गया है कि अगर कोई एक्यूज्ड या आरोपी अपना जुर्म कबूल करता है तो जज साहब उस आरोपी की उस बात को रिकॉर्ड करेंगे और उनके डिस्क्रिशन में उसे कन्विक्ट करेंगे। अब यहाँ ध्यान लेने वाली बात है, ये शब्द उनके डिस्क्रिशन में, डिस्क्रिशन मतलब उनकी मर्जी, उनका, उनकी इच्छा, उस हिसाब से उसे वो कन्विक्ट करेंगे, यानी उसे दोषी पाएंगे, उसके खिलाफ जजमेंट देंगे। मगर कानून में जो शब्द इस्तेमाल किया हुआ है वो है डिस्क्रिशन, यानी कि वहाँ पर उनको कानून ने एक लैटिट्यूड दिया है, थोड़ा सा स्कोप दिया है ये निर्णय लेने के लिए कि क्या वो एक्यूज्ड को तुरंत सज़ा दें या नहीं दें। ये डिस्क्रिशन वर्ड बड़ा महत्वपूर्ण है। तो यहाँ पर जब जज महोदय किसी गुनाहगार का प्ली रिकॉर्ड करते हैं कि हाँ मैंने जुर्म किया है, तो सज़ा देने के अलावा जज महोदय और क्या कर सकते हैं, इसके बारे में कानून क्या कहता है, वो भी मैं अभी आपको बता देता हूँ। तो अभी आपके स्क्रीन पर उस जजमेंट का वो पोर्शन आएगा जिस जजमेंट में सुप्रीम कोर्ट ने उस प्रावधान को इंटरप्रीट किया था, और वो आप स्क्रीन पर देखोगे और वो मैं आपको हिंदी में समझाऊंगा। क्रिमिनल प्रोसीजर कोड का सेक्शन 229 यह कहता है कि अगर आरोपी अपना जुर्माना कबूल करता है तो जज को उसकी ये कबूलियत रिकॉर्ड करना है और ये डिसाइड करना है कि उसे कन्विक्ट करना है या नहीं करना है। कोई भी आरोपी का कबूलियत स्वीकार करने से पहले जज साहब को ये बात को लेकर सेटिस्फाई होना, हो जाना चाहिए वो जो जुर्म कबूल कर रहा है वह सभी बातें समझकर बूझकर कर रहा है। कोर्ट को इस ऐसे मामलों में बहुत ही कॉशन से और सरकमस्पेक्शन से जाना है, यानी बहुत ही अलर्टली जाना है। किसी के अभी जुर्म, जुर्म कबूलियत स्वीकार कर कर उसको सजा देने से पहले।
एक बार यह सब बातें, बातों के मामले में अगर जज साहब सेटिस्फाइड हो गए तो उसके बाद ही जज महोदय आरोपी को कन्विक्शन का जजमेंट उसके खिलाफ दे सकते हैं। तो ये तीनों सेक्शंस आपको समझाने के पीछे और वो सेक्शंस का क्या इंटरप्रिटेशन सुप्रीम कोर्ट ने सुखदेव सिंह के केस में किया था उन्नीस सौ बयानवे में, ये सब करने के पीछे मेरा ये उद्देश्य है कि जहाँ कोई आरोपी कोर्ट में जज महोदय के सामने भी अपना जुर्म कबूल करता है, वहाँ भी कानून यह कहता है कि जज महोदय ने उसका उसके जुर्म की कबूलियत सीधे सीधे स्वीकार नहीं करनी है। जज महोदय ने भी, यानी कि न्यायालय ने भी पहले अपने आप को इस बात से सेटिस्फाई कर लेना है कि वह वो जुर्म पूरे होशो हवास में कबूल कर रहा है। आगे सुप्रीम कोर्ट यह भी कहते हैं कि अगर जज महोदय को उसके कबूलियत में थोड़ा भी डाउट है तो जज महोदय प्रोसिक्यूशन को, यानी सरकार पक्ष को यह निर्देश देंगे कि सरकार पक्ष अपना जो है, अपने सबूत पेश करे। और सबूतों को विचार में लेने के बाद ही फिर जज महोदय डिसाइड करेंगे कि उसे कन्विक्शन देना है या नहीं देना है। तो दोस्तों, इसका मतलब ये हुआ कि जहाँ कोर्ट रूम के अंदर आरोपी अपना जुर्म कबूल करता है, वहाँ भी कानून हिदायत देता है कि न्यायाधीश महोदय ने भी बहुत सावधानी बरतनी है उस आरोपी को कन्विक्शन देने से पहले। वहाँ अगर कोई client जो आरोपी है वो वकील साहब के सामने अपना आरोप अगर कबूल करता है तो क्या वकील साहब ने उस उस बात को सीधे सीधे मानकर उसकी केस लेने से इनकार कर देना चाहिए? निश्चित ही इस सवाल का जवाब होगा नहीं। हो सकता है वह आरोपी किसी कंपेलिंग रीजंस के वजह से वह कबूलियत दे रहा हो। हो सकता है वो किसी और का जुर्म अपने सर पर ले रहा हो। बहुत सारी बातें हो सकती हैं। तो क्या ऐसे स्थिति में उस आरोपी को अपने बचाव का अधिकार नहीं है? ज़रूर है। इतना बेनिफिट तो बेनिफिट ऑफ डाउट तो वकील साहब ने भी उस आरोपी को, उसके client को देना ही चाहिए। और न्यायालय में जो उसका हक होता है अपनी केस डिफेंड करने का, अपनी केस फाइट करने का, वह उसे तो दिला देना ही चाहिए। यह तो वकील साहब का कर्तव्य ही है।
और अगर वकील साहब अपना वह कर्तव्य पूरा नहीं करना चाहते या पूरा करने से इनकार कर देते हैं केवल इस वजह से कि आरोपी ने उनके समक्ष अपना जुर्म कबूल किया, तो वह एक प्रकार से उस client पर अन्याय होगा। हाँ, मैं इस बात को मानता हूँ कि अगर कबूल करने के अलावा किसी और तरीके से, किसी डायरेक्ट तरीके से अगर वकील साहब ये जानते हैं कि उनके client ने वह जुर्म किया है, तो उस सिचुएशन में वकील साहब ने उसकी केस नहीं लड़ना चाहिए, एथिकली वो केस नहीं लड़ना चाहिए। मगर जब मामला कबूलियत का है तो वहाँ पर उस client को उतना बेनिफिट तो उन्होंने ज़रूर देना चाहिए, क्योंकि जैसा मैंने आपको समझाया, कानून के अंदर ही न्यायाधीश महोदय को ही कानून यह बताता है कि केवल किसी आरोपी ने न्यायालय के सामने कोई जुर्म कबूल कर लेने से ही उसे तुरंत सज़ा देना ज़रूरी नहीं। उसमें जज ने बहुत अलर्ट रहना चाहिए और सरकार पक्ष को अपने एविडेंसेस पेश करने के लिए निर्देश देने चाहिए। तो वहाँ पर कोई व्यक्ति दोषी है या नहीं, यह डिसाइड करने का अधिकार या डिसाइड करने की पावर न्यायालय को होती है, ना कि वकील को। वकील का कर्तव्य है कि वो उसे अपने पक्षकार को रिप्रेजेंट करे, उसका केस फाइट करे। देखिए, आखिर किसी की स्वतंत्रता का सवाल है। मेरे एक पिछले वीडियो में मैंने आपको समझाया था कि कानून के, यानी कि फौजदारी कानून के, क्रिमिनल लॉ के जो चार मुख्य तत्व है, उनमें से एक तत्व यह है कि let ten guilty escape but no innocent should be punished. इसके पीछे उद्देश्य ही यह है कि किसी की भी स्वतंत्रता धोखे में नहीं आनी चाहिए, केवल इस बात की वजह से कि उसके खिलाफ बियॉन्ड रीजनेबल डाउट एविडेंस नहीं है। जब तक बियॉन्ड रीजनेबल डाउट उसके खिलाफ मामला सिद्ध नहीं हो जाता, तब तक किसी की भी स्वतंत्रता इस देश में धोखे में नहीं आ सकती, ऐसा कानून कहता है। स्वतंत्रता, लिबर्टी, इसे हमारे देश में इतना महत्व दिया गया है कि हम सचमुच इतने भाग्यशाली हैं कि हम इस देश में, इस देश के नागरिक हैं। तो अपनी स्वतंत्रता किसी ऐरे गहरे कारण से धोखे में ना आने का अधिकार, अपने आप को कोर्ट में डिफेंड करने का अधिकार, कम से कम इन अधिकारों के खातिर वकील महोदय अपने client की केस ज़रूर ले सकते हैं। हाँ, उस परिस्थिति में नहीं ले सकते जिस परिस्थिति में खुद वकील साहब किसी डायरेक्ट तरीके से ये जानते हो कि जुर्म सचमुच उस व्यक्ति ने ही किया है। तो आशा करता हूँ इस वीडियो में आपके सवाल का जवाब मिल गया होगा। आपको क्या लगता है इस बारे में, तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएँ।
वीडियो वॉच करने के लिए धन्यवाद।